सब्सक्राइब कीजिए Dr Shlok chemistry channel को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को केमिस्ट्री से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो स्टूडेंट, मैंने आपके लिए कुछ दिन पहले एक वीडियो प्रोवाइड कराई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि केमिस्ट्री के वो ऐसे कौन से टॉपिक हैं जो आपके लिए स्कोरिंग है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है NEET और AIIMS के लिए। तो बहुत सारे स्टूडेंट की उसके बाद और समस्याएं सामने आने लगी। कोई कह रहा था कि मेरी फिजिकल वीक है, कोई कह रहा था मेरी इनऑर्गेनिक वीक है, कोई कह रहा था Organic chemistry मेरी बहुत ही ज़्यादा वीक है। अब ये तो पता चल गया कि ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, लेकिन अब ये समझ में नहीं आ रहा है इसको स्टार्ट कैसे किया जाए, कहाँ से पढ़ना स्टार्ट करें। तो ये जो वीडियो है इसमें मैं आपको Organic chemistry के बारे में बताने जा रहा हूँ कि आपकी Organic chemistry को आपको किस तरीके से लेकर चलना है, कहाँ से आप इसको पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो बने रहिए इस वीडियो के साथ एंड तक, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए होने वाली है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन। सो स्टूडेंट, अब आप यूट्यूब के साथ साथ मेरे सभी वीडियो लेक्चर अनअकैडमी पर भी देख सकते हैं, जो कि आपके लिए एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, जिसका आपको कोई भी पैसा नहीं देना होगा। अभी अनअकैडमी पर मैं आपके लिए करा रहा हूं Organic chemistry का क्रैश कोर्स, जहां मैं एकदम बेसिक से लेकर चल रहा हूं। अगर आपने अभी तक Organic chemistry में कुछ भी नहीं पढ़ा है तो फटाफट से अभी अनअकैडमी के लर्निंग ऐप को डाउनलोड कीजिए और वहां मुझे सर्च करिए डॉक्टर विशेष पाराशरी के नाम से। यहाँ आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं, जिससे कि जैसे ही मेरा कोई वीडियो लेक्चर अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप समय से अपने कोर्स को कंप्लीट कर पाएँ। यहाँ डेली अनअकैडमी पर मेरे 2 से 3 वीडियो लेक्चर अपलोड होते हैं। याद रखिए, यहाँ सभी वीडियो लेक्चर आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, एक भी पैसा आपको नहीं देना है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं आपको अपने सभी लेक्चर का लिंक दे रहा हूँ, वहाँ क्लिक करके भी आप मेरे सभी लेक्चर अनअकैडमी पर देख सकते हैं।
तो चलिए स्टूडेंट, अब बात कर लेते हैं कि आपको कैसे और कहाँ से पढ़ना है। तो देखिए, कोई भी सब्जेक्ट अगर आप करने जा रहे हैं तो मैं ये जो चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये हर सब्जेक्ट पर आपकी लागू होती है। तो हर सब्जेक्ट, कोई भी सब्जेक्ट अगर आप करेंगे तो उसकी एक बेसिक नीड होती है। फॉर एग्जांपल, अगर मैं आपसे कहूँ कि आप अगर किसी का नाम इंग्लिश में लिखना चाहते हैं तो आप बताइए कि सबसे बेसिक नीड आपकी क्या है इंग्लिश में नाम लिखने के लिए। बेसिक नीड आपकी ये है कि आपको ABCD पता होना चाहिए। यही तो है कि आप जब तक आपको ABCDEFG ये वर्ड आपको नहीं पता होंगे तो आप किसी का नाम कैसे इंग्लिश में लिखेंगे। तो सबसे ज़्यादा बेसिक किसी भी सब्जेक्ट की जो रिक्वायरमेंट होती है वो होती है उसकी ABCD। और आपकी जो Organic chemistry की जो ABCD कहलाती हैं वो है आपकी IUPAC, isomerism और GOC। ये आपकी जो Organic chemistry है उसकी ये ABCD कहलाती हैं, ठीक है ना। अगर यहाँ पर आपने इन तीनों चीज़ों को नहीं पढ़ा तो आप भूल जाइए कि आप आगे Organic chemistry को अच्छा कर पाएंगे या आप उसमें कुछ अच्छा कर सकते हैं। ये चीज़ें आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आपको ये करना है कि आप अगर IUPAC पढ़ चुके हैं, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो पढ़ भी चुके होंगे, 12th में पढ़ लेते हैं, नहीं पढ़ते हैं तो
कैसे भी करके आपने IUPAC हो सकता है पढ़ रखी हो, लेकिन Isomerism और GOC को तो मैं ये कहूँगा कि पढ़ भी रखी है तब भी आप इनको बार बार रिवाइज करिए और घोल के इनको पी जाइए। अगर आप चाहते हैं कि आपकी Organic chemistry अच्छी हो तो आपको स्टार्ट यहाँ से करना है। अगर आपकी IUPAC ठीक है तो आपको यहाँ से स्टार्ट करना है, अगर IUPAC ठीक नहीं है तो आपको यहाँ से स्टार्ट करना है। बहुत सारे स्टूडेंट कहते हैं सर IUPAC से क्वेश्चन नहीं आ रहा, IUPAC से डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आ रहा है। भाई IUPAC से इनडायरेक्ट क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं। आपको अगर पता चलेगा, आपको नाम दे देगा कोई भी IUPAC नाम दे देगा और कहेगा बताइए इनमें से कौन सी Isomerism इनके पास पाई जा रही है। आपको कोई भी IUPAC नाम दे देगा और पूछेगा बताइए इसमें ये कौन सा कंपाउंड है। बहुत सारी चीजें हैं जो आपसे पूछ लेगा वहां पर।
सबसे पहले आप इन बेसिक
चैप्टर को अपने कंप्लीट कीजिए। जब ये कंप्लीट हो जाए तो फिर आपको अपनी एक सीरीज स्टार्ट करनी है जिसमें आपको पहले hydrocarbon, alcohol, alkyl halide, carbonyl compound, इस तरीके से आपको फिर एसिड, एसिड डेरिवेटिव, इस तरीके से पूरी सीरीज आपकी ये अमीन तक आपको लेकर जानी है। अमीन तक आपको पूरा ये फिर कंप्लीट करना है। अगर आप चाहते हैं Organic chemistry के क्वेश्चन आपसे लगे तो ये सारी चीज़ें आपको करनी पड़ेंगी, ठीक है। उसके बाद अब बात आती है कि आप इनको करेंगे कैसे। इसके आपके दो रास्ते हैं। पहला रास्ता तो ये है कि आप मुझे ज्वाइन कीजिए, मैं अनअकैडमी पर आपका Organic chemistry पूरा कंप्लीट करा रहा हूं और ये मेरा जो टारगेट है वहां पर अभी तक मैं IUPAC आपकी करा चुका हूं। IUPAC वहां पर पूरी हो चुकी है। जो स्टूडेंट, इतनी मैं गारंटी दे रहा हूं, जो स्टूडेंट IUPAC पढ़ भी चुके हैं उन्हें भी IUPAC में कुछ नई चीज़ वहां पर सीखने को मिलेगी। आप जाइए एक बार वहां से मुझे ज्वाइन कीजिए। उसके बाद अभी मैंने वहां पर Isomerism स्टार्ट की है और मेरा जो टारगेट है वो ये है कि मैं आपकी दिसंबर में 80% आपकी Organic chemistry को वहां पर ख़त्म करा दूंगा। 80% का मतलब यह है कि अमीन तक, जो अभी मैंने आपको बताया नहीं, IUPAC, isomerism, GOC, hydrocarbon, alcohol, alkyl halide और आपका ये carbonyl compound, acid, acid derivative, इस तरीके से पूरी अमीन तक मैं आपकी मैक्सिमम केमिस्ट्री वहां पर आपकी खत्म करा दूंगा दिसंबर तक, ठीक है। तो ये मेरी कोशिश वहां पर रहेगी। तो आप मुझे वहां अनअकैडमी पर ज्वाइन कर सकते हैं, वहां से अपने अच्छे तरीके से पूरा कंप्लीट सिलेबस आप कर सकते हैं। और वहां पर मेरा मकसद ये नहीं है कि मैं आपको केवल और केवल वहां पर आपका कोर्स कंप्लीट कराऊं। वहां पर मेरा मकसद ये है कि आपको कोर्स तो कंप्लीट हो, लेकिन कुछ ऐसी ट्रिक भी मैं आपको वहां पर दूं जिनकी मदद से आप देखते ही आंसर निकाल दें। जैसे कि अभी मैं वहां पर आपको Isomerism करा रहा हूँ और Isomerism में बहुत ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो आपकी टाइम कंज्यूमिंग होते हैं, जिनमें आपको बार बार स्ट्रक्चर बनानी होती है, उसके बाद आपको पता चलता है। जैसे कि एक एग्जाम्पल मैं यहाँ पर लूँ, आपसे कहा जाएगा कि बताइए C4H8O2 ये आपको दिया गया है, इसमें बताइए कितने टोटल एसिड आइसोमर आपके होंगे, कितने पॉसिबल एसिड आइसोमर इसके हो सकते हैं। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, ज़्यादातर स्टूडेंट यही करेंगे कि इसकी स्ट्रक्चर बना बना के देखेंगे, उसके बाद आप बताएंगे कि कितने नंबर ऑफ आइसोमर इसमें हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मेरी अगर ट्रिक्स है जिस तरीके से मैं आपको कराता हूँ उस तरीके से आप करेंगे तो मेरा बस यही है कि इसमें आप एसिड के आइसोमर पूछ रहा है तो इसमें बस आप एसिड को निकाल लीजिए, पहले एसिड यानी COOH को यहाँ से निकाल लीजिए। जब आप COOH को यहाँ से निकाल लेंगे तो आपकी C3H7COOH, ये आपका बचेगा। बस आपको फिर मेरी ट्रिक के हिसाब से बस ये देखना होता है कि आपको कितने नंबर ऑफ एल्काइल ग्रुप का यहाँ पर लगा हुआ है, कितने नंबर ऑफ एल्काइल ग्रुप, कितने कार्बन का ये एल्काइल ग्रुप यहाँ पर लगा है। जब आपने ये यहाँ पर एल्काइल ग्रुप के कार्बन यहाँ पर देख लिए, तुरंत आप बता देंगे कि इसके टोटल नंबर ऑफ आइसोमर 2 होंगे। अब ऐसे ही अगर यहाँ पर 3 होते, ये आपका मान लीजिए 4 कार्बन का एसिड है, अगर यही 5 कार्बन का एसिड होता तब भी आपको यही करना होता, उसमें आप COOH निकालते और 5 कार्बन में फिर आपके यहाँ पर 4 कार्बन आते हैं अल्काइल ग्रुप में, उसको देखते ही आप बता देते कि टोटल नंबर ऑफ आइसोमर इसके 4 होंगे, कौन कौन से होंगे, 211। अगर 5 कार्बन का होता तब भी आप बता देते कि 431। अब ये 431 211 क्या है, ये आपकी ट्रिक है, ये आपकी ट्रिक ऐसे ही नहीं आती, ये कॉन्सेप्ट का यूज करके आती है, ठीक है ना। अब आप कहेंगे ये कैसे आपने बता दिया, ये तो आपको रटी हुई हो सकती है, नहीं, ये आपके पास भी आ सकती है। आप मुझे वहां पर जाइए एक बार मेरे साथ करके तो देखिए, ये तो बस ट्रेलर है ऑर्गेनिक, और भी बहुत सारी ऐसी ट्रिक है जो आपके लिए Organic chemistry को और सरल बता देती हैं, उनके क्वेश्चन आप इजीली सॉल्व उनसे कर सकते हैं। बस एक बार ज्वाइन कीजिए। अगर आपकी IUPAC आप कर चुके हैं तो कोई बात नहीं, Isomerism से हम उस पर ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पर मैं पूरी Organic chemistry वहां पर आपको कराऊंगा। अब बात आती है दूसरे ऑप्शन की। दूसरा ऑप्शन क्या है? दूसरा ऑप्शन ये है कि आप YouTube से कर सकते हैं। YouTube पर बहुत सारे ऐसे एजुकेटर हैं जो आपको कंप्लीट कोर्स दे रहे हैं, आप उनकी मदद लीजिए, वो भी आपकी सीरीज अच्छे से चला रहे हैं, बाकायदा Organic chemistry के बहुत अच्छे अच्छे उनके भी लेक्चर पड़े हुए हैं, आप उनकी मदद ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप उनसे पढ़िए, ठीक है। तो ये आपके दो रास्ते हैं। और जो कोचिंग जा रही है या फिर DLP join की है तो उनके लिए मैं कहूँगा कि आप जो मैंने सीक्वेंस यहाँ पर बताया उस सीक्वेंस को पकड़िए और एक बार अपने जो भी नोट्स हैं या फिर वीडियो प्रोग्राम जो भी आपने लिया हुआ है उनको पढ़ते हुए आप इस चीज़ को करना शुरू कर दीजिए। बहुत ही कम समय आपके पास बचा है, बहुत सारी चीज़ें आपको करनी है। केवल ऑर्गेनिक या फिर एक ही सब्जेक्ट को लेकर अटके रहेंगे तो और भी सब्जेक्ट आपको करनी है, वो कैसे आप पूरे कर पाएंगे। तो आप अब सोचना बंद करिए और ABCD से Organic chemistry की स्टार्ट कीजिए। जितना जल्दी हो सके उतनी जल्दी आप इनको खत्म करने की कोशिश कीजिए। अगर मुझे ज्वाइन करते हैं तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि आपकी Organic chemistry में ज़्यादा से ज़्यादा पोर्शन आपका दिसंबर में मैं आपको खत्म करा दूंगा। एक बार मुझे अपनी जिम्मेदारी दे के दीजिए, मैं आपका जिम्मेदारी जो अगर आप दे रहे हैं उसका भरोसा रखिए कि मैं आपको उसको निराश आपको नहीं होने दूंगा। ज़्यादा से ज़्यादा मैं आपको वहां पर Organic chemistry खत्म कराऊंगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जो भी आपका सुझाव हो वो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
ने अभी तक हमारे Biologybydrslok और Dr SLOK chemistry channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। इन दोनों चैनल पर ही आपको केमिस्ट्री और बायोलॉजी के साथ साथ NEET और काउंसलिंग से रिलेटेड सभी जानकारी आपको मिलती रहेंगी।